Hello friends, welcome to the Deepika's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आम से बनने वाली बहुत ही शानदार रेसिपी mango Barfi. अभी हम सबको पता है दोस्तों, आम का सीज़न चल रहा है, मार्केट में हर तरफ पके आम दिख रहे हैं, तो क्यों ना इस आम के सीज़न में हम आम से बनने वाली एक शानदार रेसिपी ट्राई करें, mango Barfi, जिसे घर पर बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो चलिए मिलकर देख लेते हैं मेरे इस वीडियो में। Mango Barfi बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है चार से पाँच पके हुए आम। आम आपको जो भी मिले दोस्तों आप वही यूज़ कर सकते हैं। दशहरी आम मिलता है तो बहुत ही बढ़िया इस रेसिपी बनती है। और इसके बाद फुल क्रीम दूध, यहाँ मैंने अमूल का यूज़ किया है आधा लीटर। और इसी के साथ ही दूध पाउडर यूज़ करूँगी मैं यहाँ सौ ग्राम। इसे भी हमें इस बर्फ़ी में ऐड करना है। तो चलिए अब इसके प्रोसेसिंग में चलते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ गैस की फ्लेम ऑन करके एक पैन चढ़ा लिया है और इसमें मैं आधा लीटर फुल क्रीम दूध लूँगी और इसे अच्छी तरह से हम बॉयल आने देंगे। इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ दो सौ पचास ग्राम शक्कर। तो दूध को और शक्कर को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। शक्कर की क्वांटिटी फ्रेंड्स आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपके आम की किस तरह की क्वालिटी है। जैसे कि दशहरी आम वो बहुत ज़्यादा मीठा होता है तो उसमें उतनी शक्कर की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसी के साथ यहाँ ऐड करूँगी मैं दो सौ ग्राम डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा। इसे भी हम इसके साथ अच्छी तरह से मिक्स करना है। देखिए छूमंतर हो गया ना दूध, ये पूरी तरह से सोख लेता है दूध। और इसके बाद सौ ग्राम यहाँ पर हमें ऐड करना है मिल्क पाउडर यानी कि दूध पाउडर। इसे भी इसके साथ अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है और लगातार करछी को नीचे तक चलाते रहना है, कढ़ाई की नहीं तो वो नीचे से चिपक जाएगा और सारा टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और इसके बाद मैंने इस आम का पल्प निकाल लिया है मिक्सी में। तो देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आया है। जो भी आपके पास आम है आप वही आम यूज़ करिए। और इसके बाद इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप बिल्कुल ना करिएगा, सारे ट्रिक्स को फॉलो करिएगा स्टेप बाय स्टेप। अगर आपने बीच में से स्किप कर दिया वीडियो को तो आपकी रेसिपी परफेक्ट बिल्कुल भी नहीं बनेगी। तो इसके बाद इसे अच्छी तरह से हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार चला लेना है दस मिनट। और यहाँ मैं शाइनिंग के लिए डाल रही हूँ घी। घी से बर्फियों में एक बहुत ही बढ़िया सा टेक्सचर आता है, बहुत बढ़िया सी शाइनिंग आती है। और इसके बाद इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स करते रहना है। तो देखिए ये कढ़ाई का तली छोड़ चुका है और बिल्कुल परफेक्ट इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो तैयार हुई है। और अब हम चलते हैं बर्फ़ी बनाने।
तो इसके लिए मैंने यहाँ बर्फ़ी बनाने वाला ट्रे ले लिया है और इसे घी से हम ग्रीस कर देंगे। चाहे तो आप यहाँ घी की जगह में बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद जो मिश्रण है इसे अच्छी तरह से हमें इस ट्रे में सेट कर लेना है। चारों तरफ से इक्वल हमें इसे अच्छी तरह से सेट कर लेना है। चाहे तो आप इसे कुछ ड्राई फ्रूट से भी डेकोरेट कर सकते हैं या सिल्वर फॉइल से डेकोरेट कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस होगी। अच्छी तरह से हमें सेट कर लेना है और इसे रूम टेम्परेचर पे पहले थोड़ी देर रख के फिर जब ये ठंडा हो जाएगा तब हमें इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रखना है और फिर हम इसकी कटिंग करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है दोस्तों, अगर रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। और ये लीजिए, बर्फ़ी बनकर रेडी है। एक घंटे के बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। बर्फ़ी को आप अपने मनपसंद की शेप में कट कर सकते हैं। बहुत ही इजीली ये कट जाता है। बहुत ही सुपर सॉफ्ट बन बर्फ़ी इसमें बन करके तैयार हो चुके हैं। तो देखिए दोस्तों, कितना आसान है ये mango Barfi बनाना। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई है। इस आम के सीज़न में इस mango Barfi को आप ज़रूर ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगा। तो फिर मिलती हूँ दोस्तों आपके लिए आपके अपने ही चैनल पर फिर एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching.